जैहिन साथियों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल ज्ञान आर्बियल में साथियों हम बात करेंगे आज यूपी ड्रपल सी असिस्टेंट बोरिंग टेकनीसियन फाइनल कट आफ ठीक है यानि ABT की फाइनल कट आफ क्या होगी उसके बारें बात करेंगे आपको पता है कि DV के लिए दोस्तों आपको पता है कुल पत कितने थे 486 पत थे और DV के लिए 2832 विक्ति बुलाए गए थे तो आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंटार थे सर आपको ABT का फाइनल कट आफ बताईए कि कितने अंक है तो वो बच्चे अपने आपको मतलब सेलेक्टेड मान ले ठीक है तो चलिए आपको वीडियो पूरी देखनी है तो अगर आपको पसंद आए कट आफ तो देखे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि आप सभी के कह दाले गए थे यानि कि 49 2019 को और देखे इसका एक्जाम देख सकते हैं दोस्तो एडमिट कार्ड 25 चैनल 22 को जारी के गए थे और एंसर की 2022 में आई है ने कि आपके पेपर जो है दोजार 22 में हुए एंसर की 2022 में आई है और रिजल्ट अवलेवल एकदम दोस्तो तीन तीन दो ठीक है और यह कहा है जिसमें इसमें क्या था कि 20S परकार का दोस्तो आपको ITI सार्टिफिकेट भी होना जरूई था ठीक है चार बिभाग से ठीक है चीज़े आप समझ कहूंगे अब देखे वेकंसी किसकी कितनी है वो मैं बता दूँ अब देखे टोटल 486 वेकंसी है आप दोस्तों टोटल कितनी है 486 यानि ABT यानि की Assistant Boring Technician के बद है ठीक है तो चलिए दोस्तों इसके बारे में देखे देखे आपको सिलेबस बताओगा टोटल 120 कोशन देखे जो ये DB के लिए बुलाया गया ना वो 120 कोशन पर कड़ाब लगी है 100 पर नहीं लगी ये भी बाजान जाइए देखे क्या क्या था तो आपको पता है 15 कोशन मैत के थे 15 मार्क के और 15 कोशन हिंदी के थे 15 मार्क के और दोस्तों प्रोफेस्नल नौलेज के 15 कोशन थे 15 मार्क के और जर्नल नौलेज के दोस्तों 15 कोशन 15 मार्क के और 60 कोशन दोस्तों आपको ट्रेड के थे ना चार सेक्षन में था ठीक है, यानि 120 कोशन थे 120 अंक के 1.5 घंटे का समय दिया गया था आपको ये चीज आप बहुत अच्छे समझ सकते थे और आपका दोस्तों 1 upon 4 minus marking भी था ठीक है, 1 upon 4 minus marking के साथ में सब चीजे दी गई थी ठीक है, अब आपको बता दें साथियों कि आपको DV के लिए बुलाया गया था ठीक है, ये देखे DV cutoff ये देखे, 3 March 23 को DV की cutoff दी गई थी, ठीक है, इसमें ये देख सकते आपकी आनारच्छित की 54 ठीक है, देखे, 4 लोगों की 54 लगी है, देखे, सामान गयटा करी, अनसूचित जाती पिछडा वर्ग, और दोस्तों आर्थी गरूप से पिछवर्ग, यानि OBC, SC, EWS और दोस्तों सामान गयटा करी, सबकी दोस्तों 54 लगी थी, और अनसूचित जन जाती यानि ST के दोस्तों लगी है, 41.75, इसके लावा दोस्तों, सुतनता से नानी की दोस्तों 48.50 जिरो लगी है, है, सुतनता से नानी की 48.50, और सैन दोस्तों, भूतपूर सैनिकों की साथ है, और महिला की दोस्तों कितनी है, 37. सरी, 35.75 ठीक है, 35.75, दोस्तों क्या है female की गई है 35.75 चलिए इस चीज़ को हम बहुत इच्छेस देखते चलेंगे दोस्तों ठीक है चलिए अब देखिए अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर देखिए एक बार मैं आपको सही दिखा दूँ देखिए General, OBC, EWS और SC के सब की same cut off लगी थी 54 फाइब लगी थी ठीक है और आपके जो freedom fighter थे दोस्तों उनकी 48.50 लगी है ठीक है और एक service man की 7 लगी थी और female की दोस्तो 35.75 लगी है ठीक है ये था DV के लिए अब आपके दिमाग में आगा DV के लिए मैं आपको बता दूँ कितने बच्चे बुलाए गए थे देखिए 486 पद थे और 2832 बुला लिए गए बच्चे क्यों बुलाए गए तो आपको बता दें कि ये 5.8 गुना लगभग दोस्तो 6 गुना के बराबार है और देखिए आपका जो लिष्ट जारी हुए थे उसमें बताए गए कि 2 गुना बच्चे बुलाए गए है मगर दोस्तो समान अंक वाले बच्चों को साथ में बुला लिया गए अब देखिए इसका अर्थ क्या होता है तो मैं आपको इच्छी बताऊंगा कि समान अर्थ देखिए बुलाया गया दो गुना कहा गया दो गुना और देखिए कितने गुना है 5.8 गुना यानि कि जो आपके 3.8 गुना फाल्तु बुला ले गए ये क्यों बुलाया गए देखिए अब मैं आपको समझाने कोशिस करता हूँ देखिए जो एक कटाफ है ना माले दोस्तो जर्नल और OBC EWS SC की 54 गई है और इनकी HT की 40.75 गई है और 40.50 गई है Freedom Fighter की और साथ गई एक सर्विसमेन और फिमेल की 35.75 तो दोस्तो बहुत सारे बच्चे देखिए जब 54 कटाफ लगाए गए तो हो सकता बहुत सारे बच्चे 54 गई पा गए हो ठीक है? 54 गई पा गई हो तो क्या उनको बाहर करें? बिल्कुल नहीं तो उनको भी साथ में गुला लिया गया है यानि अगर 54 गई से एक अंक कम होता ना ज़्यादा होता ना दोस्तों तो बहुत सारे पजहां पर यहाँ से और आप कह सकते हैं कि 54 वाले बहुत सारे बच्चे थे ठीक है यह आप समझ सकते हैं 54 वाले कितने बच्चे 54 या फिर इसके दोस्तों सेड़ी पे बैठे हुए कितने बच्चे थे तो आपको उता दे 3 पॉाइंट है आपका 3.8 गुना लगभग बच्चे दोस्तों इसी पॉइंट पर थे न इन ही पर बैठे हुए थे इन जितना कटाव निकला है ठीक है अब दोस्तों आपकी मैं आपकी फाइनल कटाव बताऊंगा अब आपको समझ में आगा कि 2832 बच्चे क्यों बुलाएगा जब कि कहा गय था दो गुना तो भीया वो जो जो बच्चे बच्चे ना लगभग 900 कुछ बच्चे ठीक है लगभग 900 के आसपास है निकि इसके दो गुना बच्चे बुलाने थे तो दोस्तों आपको बताते हैं कि 920 के आसपास बच्चे जो थे दोस्तों वो थे दो गुना ठीक है यह ज गुला लिया गया है, अब देखिए, आप, अब आप सुनना चाहते हम से कि DV के बाद, आपकी final cutoff क्या होगी, तो मैं DV के बाद दोस्तो final cutoff बताने वाला हुँ, आप सभी दोस्तों देखिए, आपको घर पसंद आता है तो बहुत अच्छी बात अगर नहीं पसंद आता है तब भी अच्छी बात है क्योंकि दोस्तों मैं देखिए एकदम फाइनल बताता हूं ठीक है किसी का भी ध्यान नहीं रखता अगर आपको सही लगे तो आप जरूर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा देखिए इस पर हम हर एक चीज़ पर बात करेंगे देखिए साथे जो यह जर्नरल EWS OBC और ST सेजोन की कटाउब लगे थी डी वी के लिए वो चOWन लगे थी देखिए चOWन के मतलव जानते क्या है कहा गया था दो गुना बिलाने के लिए मगर बुलाया कितना गया है दोस्तों 5.8 गुना अब देखिए 3.8 गुना extra बुला ले क्यूं क्यों कि यह दोस्तों समान अंक थ जाएंगे तो समझने कोशिस करिएगा तो देखिए आपकी जो जनरल करेटेगरी है दोस्तों ठीक है तो जनरल है दोस्तों वह आपके 54 लगी थी हाना चावण ये भी है है ठीक है समझेगा तीन से लेकर के दोस्तों पांच अंग तक समझेगे 57 से 60 के बीच में जिसके भी अंग के दोस्तों उसका फाइनल होना सुनिश्चित है ठीक है क्यों अगर एक नंबर ही बढ़ता न वो 3.5 जो गुना ज्यादा बच्चे बुलाएंगे वो तुरंत भग ज सब्सक्राइगा तो लगवास खाली सा हो जाएगा तो याद रखेगा कि अगर दोस्तों आप जनरल कैंटाइगरी से अगर आपके 57 से ऊपर है तो आपको दोस्तों draft पूल चांस है ठीक है जहां तक मिरान मान है ठीक है EWS से दोस्तों तो आप यह भी इतना ही मानियों का दो है 57 के ऊपर हैं तो अपने आपको हां माने कि हां उनका सेलेक्शन होना निश्चित है दोस्तों देखे सी है तो दौस्तों से वालों के लिए मैं बता दूँं एस एक ठाक थी ठीक है अगर SC के बच्चों के कितने लंग रहें तो आप वताथे अगर दोस्तों여 उनके 55 ब्लस है ना 55 से लिखर के दोस्तों इंके 57 के बीज में तो इनका सेलेक्षान से हो रहा है यानि 55 से 57 के बीज वही दोस्तों अगर मैं 50 की बात करूं 30 के दोस्तों आप वताथे 45 के आसपास दोस्तों, एकर इनके नमबर है, 44 या 45 नमबर है, दोस्तों, STK तो इनका final होना सुनिशचित है, ठीक है, वहीं अगर मैं दोस्तों, guilty की बाद करूँ, क्या साथ ही हो, अगर मैं यहीपे दोस्तों, guilty की बाद करूँ, लड़कियों की बात करूँ मैं, तो देखे, लड़कियों की बात करता हूँ, तो लड़कियों कितनी cut-off जा सकती है, तो दोस्तो लड़कियों की 35.75 बुलाया गया था, क्या, 35.75 ये आपका DB के लिए बुलाया गया था, तो मैं आपको उतादू, लड़कियों का जो है दोस् अगर उनके दोस्तों कितने अंक बन रहे हैं दोस्तों 49 से 40 के बीच बन रहे हैं दोस्तों तो इनका भी final selection श्योर है ठीक है अब बात आते दोस्तों freedom fighter तो freedom fighter की बात बता दोस्तों जो freedom fighter है आपके स्वतंतिता सेनानी वाले भाई लोग जो हैं उनका दोस्तों 48.54 गया था अगर मैं आपको उता दोस्तों इनके 52 अंक हैं तो इनका final श्योर मान लो ठीक है और दोस्तों जो आपके ex-service man है उनका 7 गया दोस्तों मुझे नहीं लगता दोस्तों उसमें जितने भी है दोस्तों अगर dvb pass करते तो उनका final हो ही जाएगा यह हमारा अनमान है ठीक है तो इस चीज़ आप बिलकुल अच्छे समझ गहोंगे कि आपके EWS देखे तुबारा बता दूँ जनरल EWS और OBC इनकी समान कटाप लगभा रहने वाली है दोस्तों देखे इनकी आपको बता दोस्तों 56-58 के बीच में समझ सकते हैं ठीक है और ST दोस्तों ठीक है ST का दोस्तों हमने बताया कि ST की cut-off कितनी गई थी दोस्तों 44-45 अगर है इनकी 44-45 अंक है इसके बीच में है तो इनका final हो सकता है और महिलाओं के लिए दोस्तों हमने बताया है कि महिलाओं के जो cut-off गई थी उनकी दोस्तों बता दो 49-40 के बीच में है इनका फाइनल सेलेक्शन है फ्रीटम फाइटर दोस्तों आप समझ सकते हैं ठीक है तो यह सब चीज़े आपको समझ में आगया होगा दोस्तों अब आपको कमेंट बोक्स में कमें बताना कि आपकी हिसाफ से क्या लगता है ठीक है बहुत समझ के कि इतने गुना बोलाएगे उतने पर ही आसपास है वो सब चीज़े तो बता दिया है आपको कैसे लगी अटाओ अगर अच्छी लगी तो कमेंट बास में कमेंट करिएगा चैनल सब्सक्राइब लिएगा थैंक्यू धन्यवाद